ATM में आ गया हूँ, बैंक अल बिलाद का ATM, और मेरे पास है बैंक ऑफ इंडिया का वीज़ा कार्ड, और ये पचास रियाल भी मेरा आ गया है।
Hi everyone, welcome to back another video. दोस्तों, अगर आप किसी भी Gulf मुल्क में रहते हो, आप लोगों के पास इंडिया का ATM card रहता है, ATM से पैसा निकल सकते हो या नहीं निकल सकते हो, किसी भी मॉल में जाके कुछ भी खरीदते हो, क्या आप लोग इंडिया का ATM card से पेमेंट कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, तो आज का वीडियो में आप लोगों को फुल डिटेल्स में बताएंगे। तो आप लोग वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले चलते हैं ATM में, वहां से प्रैक्टिकली पैसा उठा के मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इंडिया का ATM card इंटरनेशनल यूज करने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, तभी आप लोग इंडिया का जो ATM card है वो कार्ड आप लोग यूज कर सकते हो, और कौन सा कार्ड आप लोगों के पास होना चाहिए तब किसी भी देश में आप लोग इंडिया का ATM card use कर सकते हो। तो चलते हैं सबसे पहले ATM में।
दोस्तों, मैं ATM में आ गया हूँ, बैंक अल बिलाद का ATM है और मेरे पास है बैंक ऑफ इंडिया का वीज़ा कार्ड। तो आप लोगों को पैसा उठा के दिखाते हैं।
कार्ड को अंदर करते हैं
और जो भी लैंग्वेज आप चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देना है पिन। पिन देने के बाद यहाँ पे एक्सेप्ट करना है, कैश विथड्रॉल, सेविंग अकाउंट। मैं पचास रियाल उठा के आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये प्रोसेसिंग में है, ये कार्ड मेरा बाहर आ गया और ये पचास रियाल भी मेरा आ गया है।
दोस्तों, मैंने ATM से पैसा निकाल के आप लोगों को लाइव दिखाया। मैंने 50 रियाल उठाया इंडिया का अकाउंट से, तो मैसेज आया, आप लोगों को दिखाता हूँ स्क्रीन में देखिए, 1126 रुपया काटा 50 रियाल का। आप लोगों के पास वीज़ा कार्ड या मास्टर कार्ड होना चाहिए। वीज़ा कार्ड या मास्टर कार्ड आप लोगों के पास होता है, उसके बाद आप लोगों को और भी एक काम करना है, तब आप किसी भी देश में इंडिया का ATM card use कर सकते हो। जिस बैंक का अकाउंट है आपके पास, उस बैंक का एप्लीकेशन होता है, ऐप होता है, उस ऐप में कार्ड ऑप्शन में जाइए। कार्ड ऑप्शन में जाके आप लोगों का इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन का ऑप्शन को ऑन करना पड़ेगा। अगर आप खुद से कर पाते हो सही है, अगर खुद से नहीं कर पाते हो तो बैंक में जाइए, बैंक में जाके मैनेजर को बोलिए, वो आपको वो ऑप्शन चालू करके देगा। तो आप लोग किसी भी मुल्क में इंडिया का ATM card use कर सकते हो। इंडिया का ATM card सबसे ज़्यादा मेरा काम में आता है छुट्टी में जाने का टाइम। मैं क्या करता हूँ, सऊदी का मेरे पास जो अकाउंट है उस अकाउंट में जितना पैसा रहता है एयरपोर्ट में जाने तक मैं ATM से ही सारे पैसा खर्चा करता हूँ और फ्लाइट छोड़ने से पहले इंडिया का अकाउंट में सारे पैसा ट्रांसफ़र कर देता हूँ। बैंक से जितना पैसा भेजते हैं जो रेट मिलता है एयरपोर्ट में एक्सचेंज करने में वो रेट नहीं मिलता है, उससे कम मिलता है। जब मैं इंडिया में किसी भी एयरपोर्ट में उतरता हूँ, पैसे का ज़रूरत होता है तो इंडिया का जो ATM card है उस ATM card से मैं पैसा निकाल लेता हूँ। मान लीजिए मैं सऊदी से जा रहा हूँ दुबई होके या कतार होके, उस देश में मुझे एयरपोर्ट में रहना है, मेरे पास पैसा नहीं है, तो मैं इंडिया का ATM card use कर सकता हूँ। उस कार्ड से कुछ भी सामान खरीद सकता हूँ। इंडिया से अगर आ रहे हो किसी भी देश में तो इंडिया का जो ATM card है ये ATM card बहुत काम में आएगा। अगर आप सऊदी अरब में या किसी भी देश में आते हो, आपके पास पैसा नहीं है, तो सऊदी का या दुबई, कतार किसी भी देश का ATM से आप लोग अपना इंडिया का अकाउंट से पैसा निकाल सकते हो। अगर आप लोग किसी भी मुल्क में रहते हो, आप लोग बैंक में जाके वीज़ा कार्ड या मास्टर कार्ड जरूर लेके आपके पास एक रखिए। सफ़र में ये कार्ड बहुत काम में आता है, मेरा भी आता है ये कार्ड सबसे ज़्यादा सफ़र में, क्योंकि किसी टाइम ऐसा होता है सऊदी में मैं काम कर रहा हूँ, मेरे पास पैसा नहीं है, किसी से मांगने से अच्छा है इंडिया का अकाउंट में मेरे पास पैसा है, पचास रियाल सौ रियाल मैंने उठा लिया, चार्ज भी ज़्यादा नहीं करता है। आप लोगों को मैं लाइव दिखाया कि पचास रियाल का ग्यारह सौ छब्बीस रुपया काटा इंडिया का। आप लोगों का बहुत ही सवाल था कि सऊदी अरब में हम लोग इंडिया का ATM card कैसे Use कर सकते हैं, तो आप लोगों को लाइव पैसा निकाल के दिखा दिया कि आप लोग सऊदी अरब में इंडिया का किसी भी ATM card use कर सकते हो। यहाँ पे किसी शॉपिंग मॉल से कुछ खरीदते भी हो तो इस कार्ड से भी आप लोग पेमेंट कर सकते हो। मोबाइल, लैपटॉप, कुछ भी सामान आप लोगों को खरीदना है, अगर आपके पास इंडिया का अकाउंट में पैसा रहता है तो इस ATM के जरिए से भी आप लोग कुछ भी सामान परचेस कर सकते हो या ATM से भी आप लोग पैसा उठा सकते हो। आई होप कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर इस वीडियो को आप लोग फेसबुक पेज में देख रहे हो शेयर जरूर कीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो करके रखिए। अगर यूट्यूब में देख रहे हो, चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिए, ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाले सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अगर आप लोगों को और भी कुछ पूछना है तो इंस्टाग्राम में जाके फॉलो कीजिए, वहां पे आप हमसे कॉल करके बात भी कर सकते हो। कुछ भी सवाल पूछना है तो मैसेज करके पूछ भी सकते हो। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।